नमस्कार किसान भाइयों, ये जगह है जहाँ पर हमने पाँच से सात दिन पहले स्वीप पावर और एमिकस का डेमोस्ट्रेशन किया था। आप देख सकते हो कि यहाँ पे सभी प्रकार का कचरा जो भी हरा हरा था वो सब जल के राख हो गया है ना। यहाँ से लगभग छः सात दिन पहले सिनेर के पास में गुड़ानाल गांव है, वहाँ पे हम आए थे और इसका ये रिजल्ट देखने को मिल रहा है कि ये ऐसे लग रहा है जैसे कुदाली से उखाड़ कर इसको कचरे को हटाया गया हो। और जहाँ पे स्प्रे नहीं किया था वो जगह भी आप देख सकते हो, यहाँ इत, इतनी बड़ी घास हो रखी है। हमारे साथ में रविंदर है, जिस दिन हमने डेमोस्ट्रेशन किया था उस दिन इन्होंने पूरा सपोर्ट किया था और फार्मर के साथ मिला के इन्होंने ये डेमो लगवाया था। तो उनसे हम जानेंगे कि रविंदर क्या क्या ऑब्जर्वेशंस आपकी हो रही है, क्या क्या रिजल्ट देखने को मिल रहा है यहाँ पे आपको?
सर अपन ने जिस दिन डेमो लगा के गए थे तो यहाँ पे जो बाकी जगह दिख रहा है जो कचरा है, ऑल टोटल कचरा है, जिसमें दूब घास भी है और भरूट भी है, काफ़ी कचरे थे इधर अलग अलग तरीके के। और अपन ने जो स्वीप पावर और अमिकस का मिक्स करके यहाँ पे अपन ने इतनी दूर के अंदर पंद्रह लीटर की टंकी से डेमो लगाया था। और आज अभी अपने को डेमो लगाए हुए पाँच दिन हुए हैं। पाँच दिन अपन ने जब रिजल्ट देखा तो इधर जो भी कचरा था, ऑल टोटल जो भी कचरा होता है, दूब घास होती है, भरूट होता है, अलग कुछ भी कचरा हो, जो इधर वाली साइड आपको दिख रहा है वो पूरा का पूरा कचरा है वो जल के एकदम नष्ट हो गया है, एकदम ज़मीन है वो एकदम साफ़ हो गई है। और जो अनार के जो भी पौधे आपको दिख रहे हैं उन पौधों के ऊपर बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं है स्प्रे का, ना कोई जड़ पे है, ना कोई तने पे है, ना कोई पत्तियों पे है, वो बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं है। पौधा वैसा का वैसा खड़ा है, हरा का हरा खड़ा है, फ्लोरिंग भी आ रही है, सारा कुछ हो रहा है। और ज़मीन के अंदर है जो पूरा का पूरा कचरा है वो एकदम नष्ट हो गया है।
रविंदर जी, आप ये बताइए कि इस दवाई की क्या डोज रखवाई थी आपने, है ना, तो वो थोड़ा बताइए।
इस दवाई की जो स्वीप पावर दवाई है अपनी, जो है जो उगे हुए कचरे को जलाती है, इस दवाई को अपन ने 200 लीटर पानी के अंदर 2 लीटर डलवाया था जी।
जी।
और ये जो अमिकस दवाई है जो नया कच, कचरा नहीं उगने देती, इसको अपन ने 200 लीटर पानी के अंदर एक लीटर दवाई डलवाई थी, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और रिजल्ट है वो आपके सामने है एकदम।
तो इसमें कौन कौन सी घास, कौन कौन सा कचरा उगा हुआ था सबसे ज़्यादा जिसके ऊपर इसका रिजल्ट देखने को मिला है?
सबसे ज़्यादा था सर दूब घास था इधर, यस सर।
सबसे ज़्यादा दूब घास थी। हम्म हम्म।
और भरूट टाइप का भी था।
और यहाँ आप देख सकते हो कि भरूट है, मकड़े टाइप का भी कुछ दिख रहा है, झेरना है, दूब घास है, सभी टाइप का कचरा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस लेवल तक का कचरा है ना। तो
और ये जो फार्मर है इनका नाम है चंदन सिंह जी और सिवाना के पास गुडानाल गांव के रहने वाले फार्मर है, उनके खेत का ये वीडियो है सर।
ओके रविंद्र जी, अभी मौसम भी बढ़िया हो रखा है, बारिश का माहौल बना हुआ है, आप देख सकते हो कि थोड़ी थोड़ी बारिश भी आने लग गई है।
जी जी।
तो।